Good morning students. Welcome to our online class. Today's subject is maths, class 8, chapter 1, Rational Numbers. We know what are rational numbers. है ना, हम जानते हैं, पहले से पढ़ चुके हैं Rational Numbers क्या हैं। Rational numbers can be written as P upon Q, where P upon Q are integers. और इंटीजर्स क्या हैं हम जानते हैं, positive numbers, negative numbers and zero are called integers. और ये इंटीजर्स को हम Rational नंबर के रूप में लिख सकते हैं, लेकिन Q की वैल्यू ज़ीरो नहीं होनी चाहिए। अगर Q की वैल्यू ज़ीरो है तो वो Rational नंबर नहीं कहलाएगा। अब today in this lesson our topic is rational numbers between two rational numbers, है ना। देखिए दो Rational नंबर के बीच में और भी Rational नंबर होते हैं, ये आज हम समझेंगे। तो इसके लिए मैंने एग्जाम्पल लिया है three upon ten and seven upon ten. इनके बीच में और कितने Rational नंबर, तो हम इसको नंबर लाइन के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। We can easily understand this through this number line. अब यहाँ देखिए, we have to see the two things. First, this both the number rational numbers are positive rational numbers, है ना। थ्री अपॉन टेन भी पॉजिटिव है, सेवन अपॉन टेन भी पॉजिटिव है। तो ये क्लियर हो गया कि हमको नंबर लाइन में पॉजिटिव राइट साइड में ही चलना है, पॉजिटिव की ओर ही चलना है। दूसरी चीज है, देयर डिनोमिनेटर्स आर सेम, दोनों डिनोमिनेटर सेम है तो हमको इजी हो जाएगा इसको सॉल्व करने में। तो जब दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो हम पॉजिटिव की ओर ये टेन इक्वल पार्ट्स में ये है ना डिवाइड हुआ है। अब उसमें से हमको three upon ten and seven upon ten के बीच का नंबर हमको बताना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने नंबर लाइन ड्रॉ किया है, ये zero and from here we will move to right side. तो one upon ten, two upon ten, three upon ten, four upon ten, five upon ten, six upon ten and seven upon ten, है ना। Now from three upon ten से बोला है तो यहाँ पर थ्री अपॉन टेन है और ये लास्ट सेवन अपॉन टेन, इनके बीच में देखिए तीन नंबर आए हैं, तो ये हमारा आंसर बनेगा। Three upon ten is the question, तो इसको नहीं लेंगे, इसको नहीं लेंगे, इनके बीच के नंबर को हम बताएँगे four upon ten, five upon ten, six upon ten. तो we can write this rational numbers between 3 upon 10 and 7 upon 10 are 4 upon 10, 5 upon 10 and 6 upon 10. Thank you.